पैसे गिनते गिनते थक जाएंगे। नब्बे वर्षों बाद 28 जुलाई को सावन अमावस्या, छह राशियां होंगी करोड़पति। दोस्तों, हिंदू धर्म में श्रावण अमावस्या का विशेष धार्मिक महत्व बताया गया है। श्रावण मास को सावन का महीना कहते हैं। सावन का पूरा महीना पूजा पाठ के लिए उत्तम माना गया है। संपूर्ण सावन का मास भगवान शिव को समर्पित है। इस पूरे महीने में भगवान शिव की पूजा की जाती है। और दोस्तों, बताना चाहेंगे कि श्रावण मास की अमावस्या की तिथि को हरियाली अमावस्या, सावन अमावस्या और श्रावणी अमावस्या के नाम से जानते हैं। बताना चाहेंगे कि इस बार यह अमावस्या 28 जुलाई दिन गुरुवार को पड़ रही है और इस दिन कई सारे शुभ संयोग और दुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं। दोस्तों, पर्यावरण के लिए इस दिन का काफ़ी महत्व बताया गया है। इस दिन पौधे लगाने का काफ़ी ज़्यादा शुभ माना गया है। हरियाली अमावस्या के दिन कृषि उपकरण भी इन चीज़ों की पूजा की जाती है। यह पर्व कृषि के महत्व को भी बताता है। दोस्तों, पंचांग के अनुसार हरियाली यानी कि हरियाली सावन अमावस्या का व्रत आप 28 जुलाई को कर सकते हैं। 28 जुलाई दिन गुरुवार को कर सकते हैं। इस दिन आप अपने पितरों को पिंडदान, तर्पण और श्राद्ध के लिए अच्छा माना गया है। सावन अमावस्या का पर्व हमारे जीवन में पेड़ पौधों का क्या महत्व है इस बारे में भी बताता है। इसके साथ ही साथ इस दिन पौधे लगाना भी काफ़ी उत्तम माना गया है। दोस्तों, खास बात तो यह है कि यह सावन अमावस्या गुरुवार के दिन पड़ रही है। और दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं कि श्रावण अमावस्या का महत्व इसीलिए और भी बढ़ गया है क्योंकि अमावस्या की तिथि भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी को समर्पित होती है। उसी प्रकार से गुरुवार के दिन भी भगवान विष्णु जी को अत्यंत प्रिय है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस दिन अमृत सिद्धि योग और सर्वार्थ सिद्धि योग एवं कई सुनहरे योग बन रहे हैं। और दोस्तों, बता दें कि इस बार कई शुभ योगों में यह सावन अमावस्या और भी खास बन गई है। और दोस्तों, इस दिन भगवान विष्णु जी के और माता लक्ष्मी के साथ साथ भगवान भोलेनाथ की कृपा जरूर प्राप्त करें। और भगवान भोलेनाथ और भगवान विष्णु जी की कृपा प्राप्त करने के लिए इस दिन इनकी पूजा आराधना जरूर करें। दोस्तों, इस दिन भगवान भोलेनाथ और भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी की कृपा कुछ राशि वालों पर जमकर बरसने वाली है। सावन अमावस्या की तिथि भगवान जैसे कि शनिदेव को भी सबसे प्रिय तिथि मानी जाती है। इसीलिए आज यानी कि कहा जाए तो कई वर्षों के बाद ऐसा दुर्लभ शुभ संयोग बन रहा है, जिसके कारण आज 28 जुलाई सावन अमावस्या पर कुछ विशेष राशियों की किस्मत चमकने वाली है। इनके ऊपर अब धन की देवी और भगवान विष्णु जी की असीम कृपा और भोलेनाथ की बरसने वाली है, जिससे कि अब इन राशि वालों की किस्मत चमकने वाली है। अब ये धन से मालामाल होने वाले हैं। तो आखिर ये भाग्यशाली राशियां कौन-कौन सी है, इन्हें क्या लाभ अपने जीवन में देखने को मिलेगा, आज इस वीडियो में हम आपको इन्हीं खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में बताने वाले हैं।
तो आपसे अनुरोध है कि वीडियो को आप बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, बताना चाहेंगे कि सबसे पहली जो राशि आती है वो है मेष राशि। मेष राशि के आपको बता दें कि इस बार सावन अमावस्या आपके लिए बहुत ही लकी रहने वाला है, क्योंकि विशेष लाभ होगा, धन का लाभ होगा, आकस्मिक रूप से धन का लाभ होगा, जमीन प्रॉपर्टी का लाभ होगा, कई सुनहरे मौके मिलेंगे। धन को लेकर जो चिंताएं थी, वो परेशानियां थी, वो अब दूर होंगी और भगवान विष्णु माता लक्ष्मी की असीम कृपा बरसेगी। माँ लक्ष्मी कृपा से इस दिन आपको कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा। साथ ही साथ धन संबंधित कोई भी समस्याएं चल रही थी जीवन में तो अब वो दूर होने वाली है। व्यापार में तरक्की कर पाएंगे, नौकरी लगने की उम्मीद बनी हुई है। व्यापार में दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्ति करेंगे। कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। आपके जीवन में चल रही परेशानियां आपकी खत्म हो जाएगी। साथ ही साथ बता दें कि आपको हर क्षेत्रों से कामयाबी प्राप्त होगी। अब अगली जो राशि आती है दूसरी, वो है यहाँ पर कन्या राशि। कन्या राशि के आपको बता दें कि इस बार सावन अमावस्या आपके लिए बहुत ही लकी रहने वाली है, क्योंकि इस बार विशेष लाभ होगा। माता लक्ष्मी कृपा से आपको दिन दुगुनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्ति होगी। रुके हुए तमाम कार्य पूरे होंगे, पेंडिंग कामों को पूरा करेंगे और बैंक के क्षेत्र से लोन वगैरह मंजूर कर पाएंगे। विशेष उपलब्धियां प्राप्त होंगी, नए कार्यों की शुरुआत करेंगे, मन चाहे मुरादें पूरी होंगी। माँ लक्ष्मी कृपा से आप दिन दुगुनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्ति करेंगे। साथ ही धन योग और यानी कि धन योग के साथ साथ राजयोग का भी निर्माण होगा। दोस्त बता दें कि आपकी किस्मत चमकेगी, भाग्य का साथ मिलेगा, वैवाहिक जीवन उत्तम रहेगा, संतान प्राप्ति के प्रबल योग बनेंगे। माँ लक्ष्मी कृपा से आपको विशेष लाभ होगा। अब अगली यानी जो तीसरी जो राशि आती है दोस्त बता दे, वो है यहाँ पर मकर राशि। मकर राशि के आपको बता दें कि अब आपकी किस्मत माता लक्ष्मी कृपा से इस बार सावन अमावस्या के दिन चमकने वाली है। व्यापार में तेजी आएगी, प्रेम जीवन में खुशियां बरसेंगी, लव लाइफ काफ़ी अच्छी रहने वाली है। लव पार्टनर के साथ काफ़ी अच्छा वक्त बीतेगा और किसी खास व्यक्ति से मुलाकात भी कर सकते हैं। अच्छे योग बनेंगे, धन संपत्ति का तेजी से लाभ होगा, नए लाभ के योग बनेंगे। साथ ही व्यापारिक क्षेत्र में आपको विशेष लाभ होगा। आपके द्वारा बनाई गई योजनाएं काफ़ी कारगर साबित होगी। आप जो भी कार्य करेंगे उसमें सफलता अवश्य मिलेगा। बता दें कि इस बार सावन अमावस्या आपके लिए बहुत लकी रहेगा। माता लक्ष्मी की विशेष कृपा दृष्टि बनी रहेगी। आपके घरेलू जीवन में जो समस्याएं चल रही थी वो समाप्त होंगी और साथ ही साथ दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्ति करेंगे। अब अगली यानी जो चौथी जो राशि आती है वो है मीन राशि। मीन राशि के आपको बता दें कि अब आपको कई वर्षों के बाद सुनहरा मौका मिलेगा और इस बार के इस सावन अमावस्या के दिन आपको विशेष धन का लाभ होगा। रुके हुए तमाम कार्य पूरे होंगे। व्यापार में तेजी देखने को मिलेगी, कोई महत्वपूर्ण डील फाइनल होगी।
और कोई लिखा पढ़ी का मामला अधूरा था तो पूरा होता नजर आएगा। और साथ ही अविवाहित जातकों के जीवन में एक नए दोस्त की दस्तक होगी। विदेश की यात्राएं करेंगे, विदेशी कंपनी से संपर्क कर सकते हैं, सरकारी क्षेत्रों में आपको लाभ होगा। नौकरी वाले जातकों को प्रमोशन के योग साथ साथ सैलरी में वृद्धि होगी, कई महत्वपूर्ण क्षेत्रों से लाभ होगा। जो कार्य आपके अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा कर सकते हैं। महत्वपूर्ण लाभ और महत्वपूर्ण योजनाओं पर काम करेंगे। इसमें जो भी काम करेंगे माता लक्ष्मी के स्मरण करके जरूर करें और तभी आपको विशेष लाभ होगा। बता दें दो, दोस्तों कि आपको समाज में मान सम्मान और प्रतिष्ठा और लोकप्रियता हासिल होगी। दोस्तों अब अगली जो राशि आती है दोस्तों बता दें पांचवी वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि आपको बता दें कि अब आपकी लॉटरी लग सकती है, करोड़पति बनने के कई सुनहरे मौके मिलेंगे, धन से मालामाल बन सकते हैं। इस बार के सावन अमावस्या के दिन विशेष दुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं, जिसका सीधा सीधा लाभ आपको जरूर मिलेगा। आप किसी नए कार्य की शुरुआत कर सकते हैं, नए व्यापार से जुड़ सकते हैं, साथ ही आमदनी के धन के नए स्रोत ढूंढ सकते हैं, जिससे अधिक से अधिक मुनाफा प्राप्त होगा। कुछ अच्छे कार्यों में उपलब्धियां प्राप्त होंगी। जो कार्य आपके अधूरे पड़े थे, पेंडिंग थे, उन्हें पूरा करने का प्रयास करते नजर आएंगे। धन संपत्ति का तेजी से लाभ मिलेगा, कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। आपके कार्यों में आ रही परेशानियां आपकी दूर हो जाएगी। विशेषकर धन संपत्ति का तेजी से मुनाफा कर पाएंगे और इसमें सामाजिक स्तर पर आपकी लोकप्रियता काफ़ी बढ़ेगी। साथ ही किसी करीबी मित्र का सहयोग प्राप्त कर सकते हैं और उसी के सहयोग से आपको दिन दुगुनी रात चौगुनी तरक्की प्राप्ति होगी। कई कार्यों में जो बाधाएं आ रही थी वो बाधाएं अब दूर होने वाली है। बता दें दोस्तों कि अब अगली यानी जो छठवीं जो राशि आती है वो है यहाँ पर तुला राशि। तुला राशि के आपको बता दें कि अब आपकी किस्मत चमकने वाली है। आपको बता दें कि किस्मत चमकने से आपकी आमदनी बढ़ेगी, व्यापार में वृद्धि होगी, आकस्मिक रूप से धन का लाभ होगा, लॉटरी सट्टा में विशेष लाभ होगा। जमीन प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं, बेच सकते हैं या फिर आप नए घर का निर्माण कर सकते हैं, नई गाड़ी वाहन की खरीदारी कर सकते हैं। दोस्तों बता दें कि आप इसमें अपने घर परिवार के सुख सुविधा में वृद्धि करेंगे। कई महत्वपूर्ण प्रतिष्ठित व्यक्तियों से मुलाकात कर सकते हैं जो आपके लिए काफ़ी बेहतर होगा। सामाजिक स्तर पर आपकी जान पहचान बढ़ेगी और इसमें आपको कुछ नए मान सम्मान की प्राप्ति होगी। साथ ही कुछ उपहार स्वरूप गिफ्ट मिल सकता है अपने प्रेम पार्टनर से, जीवन साथी से सम्मान और एक दूसरे का सहयोग प्राप्त होगा। तो दोस्तों ये छह राशियां ऐसी हैं जो काफ़ी लकी रहने वाली है। इस बार की सावन अमावस्या इनके लिए बहुत लकी रहने वाली है। सावन अमावस्या के दिन विशेष लाभ होगा। तो कमेंट में जरूर लिखिएगा जय माँ लक्ष्मी। साथ ही वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।